। डोस्तो आजकी इस वीडियो में आप सभी को बताने हो लगा हो कि tym वाटसाप की फोटो और वीडियो को गैलेरी में कैसे लाए वाटसाप की 2-3 सेटिंग के बारे मैं बताऊंगा जिस सेटिंग को आपको भी अपने WhatsApp में चेक कर लेना है जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन फोटो मेरे करेंगे setting पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपको चैट पर वाले setting पर क्लिक करना है यहां पर आपको media visibility वाले जो setting यहां को आपको आउन कर देना क्योंकि दोस्तों यहां पर आप इसे off रखते हैं तो यह आपके आए हुए आपको फोटो वीडियो आपको फोन के गलेरी में सो नहीं करते हैं तो आपको इस setting को on कर देना है आपको इस तरीके से इस setting को आउन कर देना है तेकिन अब भी आपकी प्रॉबलम यहां पर पूरी तरीके से सौट आउट नहीं हुए दोस्तों यह setting आपके पूरी के पूरी WhatsApp के लिए थी लेकिन दोस्तों अगर आपने किसी पर्टिकुलर बंदे के प्रॉफाइल में इस तरीके से टैप करते हैं इस आई वाले आइकन पर टैप करते हैं तो हर एक परसन के हर एक के प्रॉफाइल में अगर आप जाएंगे तो उनके setting देखने मिलती है उनके में कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं मीडिया विजिबिलिटी का आप यहाँ पर टैप करने के बाद अगर आपके WhatsApp में इस तरीकिसे default में yes set है तो अच्छी बात है अगर no है यह भी WhatsApp की photo video आएंगे वो मेरे phone के gallery में सो होंगे सिर्फ इस बंदे की भेजी गई कोई फोटो वीडियो मेरे phone के gallery में save नहीं होगी नहीं सो होगी क्योंकि इस particular बंदे की यहाँ पर setting no में बंद है यानि कि एक बंदे का यहाँ पर setting बंद है तो यहाँ पर आपका इस तरीक आप किसी चैट के particular बंदे के चैट में अगर आप इसी तरीके से WhatsApp के profile में जाते हैं और यहाँ पर हमें एक और setting देखने हो मिलती है encryption का तो आप encryption पर सोरी यहाँ पर आपको नीचे despairing message का आप despairing message पर किलिक करते हैं अगर यह setting किसी के भी WhatsApp chat में इस तरीके से on है 90 days या 7 day या 24 days तो भी इसके दुआरा भेजा गया कोई भी photo video आपके phone के gallery में show नहीं होगी क्योंकि जब यह setting on होती है तो वो photo video private हो जाती है और वो आपके phone के gallery में show नहीं होती ही तो आपको इस setting को भी बंद कर देना अगर यह setting किसी के WhatsApp profile में इस तरीके से on है तो जब तक on रहे कि तब तक उसके द्वारा भेजा गया कोई photo video आपके phone के gallery में show नहीं होगी तो आपको यहाँ पर इस तरीके से off कर देना है यह थी तिसरी setting अब चौथी setting के बारे में बताने हो दोस्तों यह setting most important setting है तो इस setting को जरूर देखिएगा जैसे मैं अपने WhatsApp chat को open करता हूँ और यहाँ पर तीन photo मेरे WhatsApp में आई थी जहाँ पर मैंने एक photo को click करके download किया जो मेरे phone के gallery में show नहीं कर रही है लेकिन अभी मैंने just यहाँ पर three dot प उन्हें भी मैं tap करके यहाँ पर download कर लेता हूँ इससे टैप किया मैंने download हो गई तो total मैंने तीन photo को यहाँ पर download किया एक photo मैंने पहले download किया जब वो setting बंद थी और इन दो photo को setting को on करने के बाद मैंने download किया है चलिए यहाँ से हम back जाते हैं और आपने phone की gallery को open करते है open करन जितने भी photos हमने download किया है वो हमारे phone के gallery में show नहीं हो रहा है तो उन photos को आप अपने phone के gallery में कैसे ला सकते हैं चलिए मैं आपको बताता हूँ वो photos भी अभी अभी आपके mobile में है तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पर आपको चले जाने अपने file manager पे file manager प पर आपको नीचे whatsapp अले folder आप वोत्सक्राल में बेदें सदन गाता प्राइवेट पर नेया फोल्टर के देखकte सोब्सक्राइब। बंद रहती मिडिया विजीबिलिटी वाली तो इस दोरान जो भी फोटो वीडियो आप डाउनलोड करेंगे वह आपके वाट्सप के प्राइबेट वाले फोल्डर में आकर सेब हो जाती है और आपके फोन की गलेरी में ले जा सकते हैं जिसके लिए आप प्राइबेट वाले फोल्डर पे किलिक करेंगे और यहां पे camera 2 वाला या जो जिस भी फोल्डर में आप उस फोटो को send करना चाहिए उस फोल्डर को select कर लिजा और वो फोटो आप आपके इस वाले फोल्डर में पहुंच चुकी है आचली हम paste कर देते हैं तो कुछ इस तरीके से अगर कोई फोट उस वीडियो को आप अपने gallery में ले जा सकते हैं तो I hope आप सभी कोई वीडियो पसंद आई होगी फिर भी अगर आपके मन में किसी तरह कोई भी सवाल है तो आप वीडियो के नीचे comment section में comment करके आप हमसे पूछ भी सकते हैं इस वीडियो में पस इतना ही जल्द ही मिलेंग जये एंग